Hello friends, welcome to Rollis Study, Tradition of Success Friends, आजके स्वीडियो में SSC GD वाले के लिए बहुती बड़ी खुसकवरी है बहुत बड़ी ख़वर है उनके लिए यहां पते कि जिनका सेलेक्स नहीं वाले के लिए बहुती महतुपूर्ण वीडियो होने वाला है क्योंकि यह वीडियो उनको अंतर तक जरू देखना होगा क्योंकि इन में उसके बारे में जो 100% ओफिशियल जो नोटिफेस्ट निकल के आए आपने इसको देखा होगा या आपको याद नहीं रहा है बट इनी के बारे में आज डिसकस करने वाले है था कि आपको बारे में पूरी ब्रेकिंग यूस के मादि हमसे हम बताएंगे इनको कि क्या-क्या जानकारी आपको यहां से मिल पाएगी तो वीडियो को अंतर तक जरू देखिए वीडियो को जल दिस लाइक कर दीजिए और अपने दोस्क्ता जरूर करें चैनल पर पहले बारे सबस्क्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को दबा जिता कि लेटेस्टी वीडियो की जनकारी सबसे पहले आपको मिलती रहे तो चलिए हम देरना करते हैं तो फ्रेंड्स हम आ गाए जो साइट है उसपे हम आ गाए उसमें हमारी निव्स निकल कर आने वाली है थो यहां पर देख लेते हैं क्या न्यूज ons निकल कर आ रही है यहां पर देखे आपको जो माक्स शो अपने बड़ी खवर है तो देखें, marks of the candidate will be placed on the commission website www.ssc.nic.in तो देखें, यहाँ पर देखें, आपको जो marks जो दिखाई देंगे, total जो marks होंगे, row marks और normalization के जो marks होंगे, वो आपको 26 या 27 तारिक को, आपकी जो SSC की official website है, इस पे आपके दिखाई देने लग जाएंगे, जो कि SSC द्वारा officially है, सबको दिखाई देने लग जाएंगे, तो यहाँ पर आप 27, 26, 27 तारिक मान सकते हैं, तो कि result के 5-6 दिन बाद यह आपको सभी को दिखाई देने लग जाते हैं, तो यहाँ पर देखे, SSC के द्वारा भी यह पब्लिस कर दी जाते हैं, तो यहाँ पर आप easily इनको देख पाएंगे, और उसके बाद में आप समझ पाएंगे, कि आपके कितने marks हैं, और कितने आप आपको normalization में कितने अंक बड़े हैं, या कितने अंक कम हुएं, तो पूरा data आप यहाँ से देख सकते हैं, और आप ऐसा भी relate उनको कर पाएंगे, कि कैसे आप जो हैं, आपके यदि answer के में ज्यादा number है, और यहाँ पर कम number बता रहा है, और जो कि cut off कुछ और है, तो यहाँ आप झो PST और PST और PET जो न के हैं, यहाँ आप पर èn्राज यहाँ यहाय है, यह जो पर देख सकते हैं, यह जो फिसल्ट करवाता है, केफ कर वाता है, C-A-P-A इसी के त्वारा जो की physical जो conduct करवाया जाता है SSC का तो यहां पर पूरी news है वो पल देते हैं जी हां तो क्या news है देखे पल देते हैं पहले जी call letter to candidate qualified to PET-PST will be issued by the noble nodal CRPFs will be conducted by the CAPFs तो यहां आप देख सकते हैं यह जो आपके जो SSC के जो physical के admit card होंगे Science CAPPF की जो वेपसाइट होगी उस पर बहुं जल् Freddy आपको देखने को मिलेगा तो यहां पर दोनों के जो date, वो tentity, वो हम बता देते, expected बान की चले, तो अगस्त में आपका physical हो सकता है, पूरे chance अगस्त में बन रहा है physical होने का, तो यहाँ पर आप इसा देख सकते हैं, उसके बाद में हम चलिए, आगे बढ़ते हैं, तो आगे list में जिन candidate का नाम नहीं, उनके बारे में discuss कर लेते तो जिन candidate का जो कि 34 यहाँ पर देखे यह जो पूरा data इन्होंने दे रहा है रोल नमबर दे रहा है यहाँ पर देख सकते हैं अगर आपके रोल नमबर है तो यहाँ पर जियो है इन्होंने दे रहा है result of 34 डेवर्ट candidate have not been processed रोल नमबर of this 34 candidate are us float रोट तो इन्हें blacklisted कर दिया स्सी के दोरा तो हम पर देख सकते हैं 34 जो candidate in your role नमर यहाँ दिकाय दे रहा है तो यहाँ पर आपके तो आप भी देख सकते हैं यहाँ पर आपको कोई दिकाय नहीं दे रहा है role number एकतिस साथ दोजार उन्नीस अलोंग वित कोफी और प्रिंट आउट ओप दा ओनलाइन एप्लिकेशन फॉर्म एनी सच रिप्रिजेंटेशन रिसीवड आफटर इकतिस साथ दोजार उन्नीस विल नोट भी इंट्रेंड बाइदा कमिशन तो यहां पर देखें अगर आप यह जो पूरा डेटा है इसके आपको जो प्रिंट आउट है उनलाइन फॉर्म का और एड्मिट कार्ड का उसकी जो कोफी है वो आपको एससी का जो रिजनल ओफिस होगा वहां पर जाके जमा करना है कब करना है 31 साथ 2019 से पहले जमा करना है आपको यह आपके पूरा जो डेटा करेंगे तो एससी किस पर कोई भी जवाबदारी नहीं रहेगी तो यहां पर आप समझ सकते हैं देख सकते हैं और जाकर आप यहां पर पूरा पढ़ डीजी एक बार अगर आपको समझ में नहीं आये तो यह पूरा आप डाउनलोड कर लीजे और पढ़ लिजे इसकी जो ल